16 महिने की इस महा जंग, महा युद में पहली बार नेटो ने ये माना कि नेटो देशों को रूस और बेलारूस दोनों से खत्रा पैदा हो गया नेटो ने चेताबनी देते हुए कहा कि बेलारूस से पूरब देशा में कम से कम आठ देशों पर हमला होगा हैरानी की बात तो ये है कि नेटो देश हंगरी के प्रधान मंत्री ने एलान कर दिया कि नेटो और यूकरेन कितना भी जोर लगा ले यूकरेन रूस से जंग नहीं जीत पाएगा लोज प्लो जारा सिकूंदू लाल मौत मर रहा है नेटो जोकरेन और नेटो देशों को और भूस के साथ जंग करना अब बहुत भारी पड़ता जा रहा है जो नेटो देश अभी तक यूकरेन को घातक हचियार देने में जोटे थे अब वही नेटो देश घबराय हुए हैं कि अब पुते मौस्को और मिल्स्क से इतने सबरदस्थ हमले करने जा रहे हैं जो योकरेन के साथ साथ नेटो देशों को भी तबाह कर डालेगा नेटो में खौफ का आलम ये है कि अब तक नेटो देश हंगरी के ब्रदान मंतरी वेक्टर ओरबन ने चेतावनी देते हुए कहा है कि युद्ध में रूस के खिलाफ योकरेन की जीत असम्भव है यानि रूस को योकरेन कभी नहीं हरा पाएगा नेटो देश का डावा योकरेन की जीत असम्भव है पिछले 72 घंटो में रूस योकरेन जंग बड़ी तीजी से बदल चुकी है हालात ये हो गए हैं कि नेटो वेक्नर के जरिये पोतिन का शिकार करने निकला था अब वही नेटो पोतिन का शिकार होने जा रहा है बेलारूस के राश्रपती अलेक्जांद्र लोकाशेंको ने पोतिन को खोली छूट देती है कि वो नेटो पर चारो तरफ से हमला कर योकरेन के चक्कर में मारे जाएंगे 31 देश रूस की राश्धानी मौस्को और बेलारूस की राश्धानी मेंस्क पर पूरी दुनिया की नजरे गड़ी होई है 16 महीने की जंग में पहली बार ऐसा हुआ है जब नेटो देशों पर हमले का खत्रा सबसे ज़ादा हो चुका है भले ही अभी तक की जंग में रूस को भयानक नुकसान हुआ हो लेकिन उसके बावजूद रूसी सेना ने योकरेनी सेना के पर खच्चे उड़ा कर रख दिये हैं नेटो और पश्चिमी देशों को लग रहा था कि हिमार्स, रॉकेट, लेपड और चैलेंजर जैसे अडवांस टैंक रूसी सेना को मठिया मेट कर तिंग हूँ लेकिन रूस के तूफानी हमलों ने योकरेन के कम से कम 13 शहरों को कब बिस्तान बना दिया है कुछ दाबों के मताबिक रूस हर दिन योकरेन के पूर्वी और दक्षणी इलाकों पर सौज से जागा मिसाइल हमले कर रहा है लेकिन उससे भी खौफनाक बात ये है कि अब रूस ने योकरेन के साथ साथ योकरेन से लगे कम से कम आठ नैटो देशों पर सीधा हमला करने का मन बना लिया जिसकी वज़ा से अब जंग में नैटों के सभी 31 देशों को मजबूरी में रूस से जंग करनी पड़ेगी लेकिन हम आपको बता दें कि रूस ने पहले ही बेला रूस के पूरब से नैटों पर हमले का प्लान बना लिया है जिसने नैटों के होश उड़ा दी है पहले आप ये जान लीजे कि हेक में हुई नैटों देशों की मीटिंग में क्या हुआ है नैटों पर जप्टेगी पूरब से मौर नैटों के महा सचीव जेन्स स्टोल्टनबर्ग ने साफ कहा है कि अब वक्त आ चुका है कि नैटों देश अपनी सुरक्षा की पुखता तयारी कर ले क्योंकि पूरब की तरफ से गंभीर खत्रा पैदा हो गया है जेन्स एस्टोटनबर्ग ने कहा कि नैटों को मौस्को या मिंक से आने वाली किसी भी खत्रे से निबटने के लिए खुद को तयार करना होगा वेगनर चीफ येवेगे ने पेरोकसन पर बोलते हुए एस्टोटेंग बोग ने कहा कि बेलारूस में वेगनर के पहुंचने से पूर्वी हिस्से में सैनिक तैयारी बेहत तेज कर दी है नेटो देश लिथुआनिया और पोलेंड ने बेलारूस में वेगनर लड़ाकों को सीधा खत्रा बताया है हैग में आठ नेटो देशों ने मांग की है कि रूस और बेलारूस के हमले से नेपटने के लिए तैयारी युद्ध स्थर पर तुरंत करनी होगी लोज प्रोजार एड़ा सिकुंदू योग्रेन के शक्कर में मारे जाएंगे एकत्तीस देश वागनर की बगावत के बाद से पुतिन का खून खूल रहा है पुतिन को साफ लग रहा है कि मॉस्को पर हमले के फिराग में नेटो देश जुटे हुआ है और उन्होंने वागनर को मोहरा बनाया है लेकिन अब 72 घंटे के बाद बाद जीग पुतिन ने पलट दी है रूस के 3,000 चान, 200 तोपे और 100 से जादा रॉकेट सिस्टम 24 घंटे पूर्दी योग्रेन के खेर सौन पर बायानक हमले कर रहे है हालत ये हो गई है कि भूस ने पिछले 24 घंटे के अंदर योग्रेन के क्राम तोरस्क पर ताबर तोड मिसाइल हमले कर दी है दूफानी मिसाइल हमलों में 11 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है योग्रेन के क्राम तोरस्क में चारो तरफ इमारतों का मलबा और लाशी मिची होनी है इस खौफनाक हमले ने योग्रेन में भायानक दहशत पैदा कर दी है क्योंकि योग्रेन ने इस तरह से पीर वाले इलाके में कभी भी मिसाइल हमला नहीं किया था लेकिन अब भूस ने सारे नियम कानों और भावनाओं को दाख पर रख कर बेरहम हमले चुरू करती है योग्रेन के चार्कर में मारे जाएंगे 31 देश इस Средних дитина, мої співчуття, рідним та близьким, станом на цю годину, більше 40 людей поранено, усім надається допомога, триває розбір завалів Кожен такий прояв терору знову-знову доводить і нам, і усьому світу, що Росія заслуховує лише на одне за наслідками усього, що вона наробила Поразку та трибунал, справедливі та законні суди проти усіх російських вбивців पोतिन की सेना ने पिछले तीन हफ्तों में अपने हमले के पैटरन को पूरी तरह से बदल दिया है दावा किया गया है कि अब योग्रेन के पूर्वी और दक्षणी इलाकों पर हमले तेज कर दिये हैं इस वक्त रूस की फोजों ने डानेस, खेरसोन, खारकी, जपरज्या पर सबसे तीके हमले किये हैं एक अनुमान के मताबिक 4 जून से शुरू हुआ योग्रेन का काउंटर अचेक, 3 हफ्ते बाद भी बेखत धीनी रफ्तार से चल रहा है 1500 मीटर की दूरी तैक करने में योग्रेन की सेना 20 दिन से ज़्यादा का समय ले रही है चार जून से अब तक 12,000 से ज़्यादा योग्रेनी सैनिक पारे जा चुके है यही वज़े है कि अब नैटो देश हंगरी के प्रधान मंतरी वेक्टर ओर्बन ने योग्रेन के दावों की पोल खोल कर रख दी है जरा देखिए क्या कह रहे है योग्रेन की जीत के दावों पर हंगरी के प्रधान मंतरी हंगरी के प्रधान मंतरी वेक्टर ओर्बन ने कहा कि रूस योग्रेन युद में रूस के खिलाफ योग्रेन की जीत असंभव है जर्मन टैबलॉइड बिल्ड से बात करते हुए हंगरी के पीम ने कहा कि युद्ध के मैदान में रूस को हराने के लिए योकरेनी सेना की अमेरिकी मदद पूरी तरह से गलत है हंगरी के प्रधान मंत्री विक्टर ओर्बन ने यहां तक दावा किया है कि जंग तभी रोकेगी जब जैलन्स की काखी वाशिंटन से शान्ती वारता करवाएगा लाल मौत मर रहा है नाटो इधर दूसरी तरफ योकरेन के पूरब ने बेलारूस में रूस और बेलारूस ने बड़े हमले की तैयारियां जोर शोर से शुरू कर दी जानकारी के मताबिक रूस के परमाडो वं बेलारूस में हमला करने के लिए तैयार हो चुके हैं जबकि बेलारूस के 60,000 सैनिक 25,000 वैकनाद लड़ापों के साथ योखरेंग पर हमला करने के लिए तयार बैठे हैं, वहीं बेलारूस में बूस की 30,000 सैनिकों ने अपने कमांडरों के साथ योखरेंग की सीमा की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया है। इधर राश्रोपती पोतिन और बेलारूस के राश्रोपती अलक्जेंडर लोकाशनको ने योकरेन और नेटो को साफ-साफ चेतावनी दे दी है कि नेटो की तरब से आने वाले हर खत्रे का मुँदोर जवाब अब बेलारूस की तरब से दिया जाएगा नाटो पर जप्टेगी पूरब से मौत